आगे वाई सिंह इंजी को ज़बरदस्ती Kiss कर लेता है और कहता है, इंजी प्लीज़ मत जाओ, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और ये बात तुम जानती हो। अगर तुम मेरी लाइफ से चली जाओगी तो मैं कैसे जीऊँगा, तुम्हारे बिना तो मेरा कोई वजूद ही नहीं है, प्लीज़ इंजी ऐसा मत करो, प्लीज़ मत जाओ। तो इंजी कहती है, तुमने ये सब कहने में बहुत देर कर दी, मैं कब से तुम्हारे मुँह से ये सारी बातें सुनना चाहती थी, लेकिन अब इन सब का कोई भी मतलब नहीं है। और इंजी ये कहकर वहाँ से चली जाती है और बेचारा वाई सिंह देखता ही रह जाता है। आगे वाई चेंग और साउसिन घर आते हैं तो उन दोनों को इंजी के बारे में पता चलता है। तो साउसिन अपनी मम्मी को मिस करने लगता है और वो अपने पापा से जिद करने लगता है कि वो मम्मी को घर वापस लेकर आए, पर बेचारे वाइसेंग के पास इस बात का कोई जवाब नहीं होता। तो वो साउसिन को कहता है कि उसकी मम्मी कुछ दिनों के लिए मायके गई है, वो जल्द वापस आ जाएगी, वो परेशान ना हो। और वो ये बात कहकर उसे गले लगा लेता है क्योंकि वाइसेंग को खुद नहीं पता कि इंजी अब घर वापस कब आएगी। इधर वाइचेंग को अपने भाई की ऐसी हालत नहीं देखी जाती और वो अपने परिवार से बात करने के लिए जाता है और उन्हें समझाने के लिए जाता है कि जब हम कोई गलती करते हैं तो आप माफ कर देते हैं, लेकिन आप भाभी को माफ क्यों नहीं कर रहे? आपको पता है ना भाई और भाभी एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं, अगर ये दोनों एक दूसरे से अलग हो गए तो ये दोनों नहीं जी पाएंगे। आप लोगों को बस अपने शान और शौकत से प्यार है, अपने बेटे से नहीं। आपका बेटा कितनी तकलीफ में आप लोगों को दिखाई नहीं दे रहा, पर अपना फैसला अपने बेटे पर नहीं थोप सकते। वैसे की भी अपनी जिंदगी है, वो अपना फैसला खुद ले सकता है, वो अपना अच्छा बुरा खुद सोच सकता है, लेकिन उसकी फैमिली उसकी एक बात नहीं सुनती, उल्टा उसे ही चुप करा देती है। उल्टा वाइचेंग को ये कहने लगते हैं कि मुझे पता है तुम अपनी भाभी की साइड क्यों ले रहे हो, ताकि वो तुम्हारे बच्चे की जिम्मेदारी संभाल सके, लेकिन याद रखना अब उन दोनों का कोई भी फ्यूचर नहीं है। इंजी इस घर में कभी भी वापस नहीं आएगी, इसलिए तुम्हें ही अपने बच्चे की जिम्मेदारी संभालनी होगी और वो तुम कैसे संभालोगे तुम खुद सोच लो। और उसके पेरेंट्स ये कहकर वहाँ से चले जाते हैं। दूसरी तरफ यांग को अपने किए पर बहुत ही पछतावा हो रहा होता है क्योंकि छह साल पहले उसने इंजी के साथ बहुत ही बुरा किया था, उसका दिल तोड़ा था, उसे रुलाया था और आज फिर से उसने उसकी खुशियों को आग लगा दी, जिस वजह से यांग अपने आप को माफ नहीं कर पाता और उसे अपने आप पर बहुत ही गुस्सा आ रहा होता है। अगले दिन वैसेंग इंजी से मिलने के लिए जाता है ताकि वो उससे माफी मांग सके, पर इंजी उससे मिलने के लिए तैयार ही नहीं होती और इंजी की फैमिली भी वाइसेंग को इंजी से मिलने के लिए नहीं देती और उसे धक्के मारकर घर से बाहर निकाल देती है। लेकिन वाइसेंग हार मानने का नाम ही नहीं लेता और वो इंजी को मनाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करता है, पर इंजी उसकी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं होती। तो वाइसेंग कहता है, मुझे माफ कर दो इंजी, मैंने तुम पर भरोसा नहीं किया, जिस वजह से मैंने तुम्हारा बहुत ही दिल दुखाया है। जब तुम्हें मेरी सबसे ज्यादा जरूरत थी तभी मैंने तुम्हारा साथ छोड़ दिया और इस बात का पछतावा मुझे पूरी जिंदगी रहेगा। प्लीज इंजी मुझे माफ कर दो। पर इंजी उसे माफ नहीं करती और कहती है, एक रिश्ते की बुनियादी भरोसे पर टिकती है, लेकिन तुमने मुझ पर भरोसा नहीं किया, अब हम दोनों के बीच कुछ भी नहीं हो सकता। मैंने ऑलरेडी डाइवोर्स पेपर साइन कर दिया है, जब हमें कोर्ट में बुलाया जाएगा तुम मुझे बता देना, मैं आ जाऊंगी। और इंजी ये कहकर वहां से चली जाती है। तो बेचारा वाई सिंह मायूस होकर घर वापस आ जाता है। तो उसकी फैमिली पूछती है कि तुम कहाँ पर गए थे, तो वो अपनी फैमिली को बता देता है कि वो अपनी वाइफ को मनाने के लिए गया था। इस बात पर उसके पापा बहुत ही गुस्सा करते हैं और अपने बेटे को साफ साफ ऑर्डर देते हैं कि वो इंजी से अपने सारे रिश्ते नाते तोड़ दे, क्योंकि इंजी इस खानदान की बहू बनने के लायक नहीं है। पर वाई सिंह अपने पापा की भी नहीं सुनता और अपने पापा के सामने डटकर खड़ा हो जाता है। मैं अपनी वाइफ से बहुत प्यार करता हूँ, मैंने उस पर भरोसा ना करके बहुत ही बड़ी गलती की है, लेकिन अब मैं कोई भी गलती नहीं करूंगा और मैं उसे किसी भी कीमत पर मना कर रहूंगा, क्योंकि मुझे पता है मेरी वाइफ निर्दोष है। पर उसके पापा उन दोनों के रिश्ते को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार।
तैयार ही नहीं होते, जिस वजह से बाप बेटे में बहस हो जाती है। आगे वाईचेंग अपने बच्चे की ज़िम्मेदारी उठाता है, उसे किडर गार्डन लेकर जाता है ताकि वो अच्छी पढ़ाई कर सके और एक अच्छा इंसान बन सके। और इसी तरह धीरे धीरे इन दोनों के बीच भी बाउंडिंग होने लगती है और वाईचेंग को भी धीरे धीरे साओ सिंह पसंद आने लगता है। अगले दिन वाईसेंग फिर से इंजी को मनाने के लिए उसके घर आता है तो इंजी ऑफ़िस जा रही होती है तो वाईसेंग कहता है, चलो मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। पर इंजी उसके साथ नहीं जाती और ना ही उससे बात करती है तो वाईसेंग भी हार नहीं मानता और उसके पीछे पीछे ऑफ़िस जाता है। आगे इंजी ऑफ़िस जाती है तो यांग उसके पास आता है उससे माफ़ी मांगने के लिए। तो इंजी कहती है, अब मैं तुम्हारी माफ़ी का क्या करूँ, उसका अचार डालूं? तुमने ऑलरेडी सब कुछ खराब कर दिया है। जब से तुम मेरी लाइफ में दोबारा वापस आए हो तब से मेरी खुशियों को आग लग गई है। जब मेरी छह साल बाद जब मेरी छह साल बाद तुमसे पहली मुलाकात हुई थी तभी मैंने तुम्हें कह दिया था कि मैं शादीशुदा हूँ और मैं अपनी लाइफ में बहुत ही खुश हूँ, इसलिए मेरी लाइफ में दखल मत देना। लेकिन तुमने मेरी बात नहीं सुनी और आज देखो मेरे साथ क्या हो गया। तुम्हारी वजह से मेरी लाइफ पूरी तरह बर्बाद हो गई, तुम्हारी वजह से मेरी खुशियों को आग लग गई। अब तो तुम्हारे कलेजे में ठंडक पड़ गई होगी ना, क्योंकि तुम तो यही चाहते थे। तो यांग कहता है, इंजी प्लीज मुझे माफ कर दो, मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि मैं तुम्हारी खुशियों के आड़े आऊंगा। छह साल पहले मैंने तुम्हारा दिल इसलिए दुखाया था क्योंकि मुझे दिल की बीमारी थी और मेरा हार्ट ट्रांसप्लांट होने वाला और मेरा हार्ट ट्रांसप्लांट होने वाला था। डॉक्टर ने साफ साफ कह दिया था कि इस ट्रांसप्लांट में मेरी जान भी जा सकती है, इसलिए मैंने दूसरी लड़की के साथ अफेयर का नाटक किया और तुम्हारा दिल तोड़ा ताकि तुम्हें मैं इस दुख से बचा सकूं। अगर मुझे कुछ हो जाता तुम तो पूरी तरह से टूट जाती और अपने साथ क्या कर जाती मैं ये सोच भी नहीं सकता, इसलिए मैंने ये सब किया। तो इंजी ये सब सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और वो या तो इंजी ये सब सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और वो यांग को कहती है, अगर छह साल पहले तुमने मुझे इन सब के बारे में बताया होता तो आज मेरी लाइफ ऐसी नहीं होती। छह साल पहले मैं तुमसे बहुत प्यार करती थी, अगर मुझे तुम्हारी बीमारी के बारे में पता चलता तो मैं तुम्हारे साथ रहती, तुम्हारा साथ देती, लेकिन तुमने मुझे अपनी बीमारी के बारे में बताने के बजाय मेरा दिल तोड़ना जरूरी समझा, क्योंकि तुम्हें लगा कि इन सब में ही मेरी भलाई है। तुम सारे मर्द एक जैसे होते हो, तुम लोगों को सिर्फ अपनी फीलिंग्स की परवाह होती है, दूसरों की नहीं। तुमने जो मेरे साथ जो भी किया उसके लिए मैं तुम्हें कभी भी माफ नहीं करूँगी। इधर वाइसेंग भी उन दोनों की सारी बातें सुन लेता है, जिसे सुनकर उसे भी बहुत बड़ा सदमा लगता है। आगे इंजी वाइसेंग को देख लेती है तो वाइसेंग इंजी से बात करने की कोशिश करता है, पर इंजी उसे इग्नोर करके वहां से चली जाती है। आगे वाइसेंग यांग को कहता है, इंजी की लाइफ से दूर रहो, छह साल पहले ही तुमने उसे बहुत बड़ी चोट पहुंचाई है और अब मैं नहीं चाहता कि दोबारा तुम उसे कोई भी चोट पहुंचाओ। तो यांग कहता है, मैंने जानबूझकर कुछ भी ऐसा नहीं किया और मैं तुम्हें भी ये बात क्लियरली बताना चाहता हूँ कि मेरे और इंजी के बीच ऐसा वैसा कुछ भी नहीं है। इंजी तुमसे बहुत प्यार करती है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम इंजी को मनाओ और उसे अपनी लाइफ में दोबारा वापस लाओ। मैं इंजी को खुश देखना चाहता हूँ और इंजी की खुशी तुम्हारे साथ है, इसलिए प्लीज उसे पहले की तरह हंसता खेलता हुआ इंसान बना दो। तो वाइसेंग कहता है, मैं इंजी से बहुत प्यार करता हूँ और मैं इंजी को किसी भी कीमत पर अपनी लाइफ में दोबारा वापस ला कर रहूंगा। दूसरी तरफ यानी अपने पति के साथ अपने रिश्ते की नई शुरुआत करने की कोशिश करती है और उसे मनाने की कोशिश करती है कि वो अभी भी उससे बहुत प्यार करती है, इसलिए वो उसे डाइवोर्स ना दे। पर वांग चाहकर भी यानी के साथ ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि उसने यानी को जो धोखा दिया होता है उसके लिए वो अपने आप को कभी भी माफ नहीं कर पाया होता है और ना ही वो यानी से नजर मिला पा रहा होता है, इसलिए वो यानी को कह देता है कि चाहे वो कुछ भी कर ले वो दोनों कभी भी एक नहीं हो पाएंगे, इसलिए वो उसे डाइवोर्स दे दे। पर यानी वांग की एक बात भी नहीं सुनती और कहती है, पहले भी मैं तुम्हारे पीछे पड़ी हुई थी क्योंकि मुझे तुमसे पहले प्यार हुआ था और मेरी प्यार की सच्चाई ने तुम्हें मेरा अपना बनाया था, तो इस बार भी मेरी प्यार की सच्चाई तुम्हें अपना जरूर बनाएगी, इसलिए मैं हार नहीं मानूंगी और अपनी शादी को किसी भी कीमत पर बचा कर रहूंगी। और यानी ये कहकर वहाँ से चली जाती है। तो वांग को यानी के लिए बहुत ही बुरा लगता है क्योंकि यानी उससे सच्चा प्यार करती है और वो भी यानी से बहुत सच्चा प्यार करता है, लेकिन चाहकर भी वो यानी के साथ नहीं रह सकता क्योंकि उसका गिल्ट उसे यानी के साथ रहने के लिए देगा ही नहीं। आगे यानी वांग के ऐसे बिहेवियर से पागलों की तरह रोने लगती है। तो जिंजा यानी को संभालती है और उसे अपने घर लेकर जाती है, जहाँ पर यानी को पता चलता है कि उस रात वांग ने जिस लड़की के साथ एक रात बिताई थी वह लड़की कोई और नहीं बल्कि जिंजा है। यानी ये बात सुनकर तो पूरी तरह टूट जाती है और अपनी दोस्त को कहती है कि तुम मेरे साथ इतना बड़ा धोखा कैसे कर सकती हो, मैंने तुम पर भरोसा किया, तुम्हारी इतनी परवाह की, लेकिन बदले में तुमने मुझे क्या दिया, धोखा, तुमने मेरे ही घर को उजाड़ दिया। तुम तो इस दर्द से वाकिफ हो ना, तुमने भी अपने पति को इसलिए छोड़ा था क्योंकि उसने तुम्हें चीट किया था, फिर तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हो, मैंने तुम्हें अपनी दोस्त माना और तुमने अपनी ही दोस्त का घर उजाड़ दिया। और यानी अपनी बेस्ट फ्रेंड से धोखा खाकर पूरी तरह पागलों की तरह रोने लगती है। तो जिंजा यानी को समझाने की कोशिश करती है कि उस दिन उन दोनों के बीच जो भी हुआ वो सब सिर्फ एक गलती थी, वांग उससे प्यार नहीं करता। उस दिन वांग बहुत ही नशे में था जिस वजह से ये सब हो गया। वांग आज भी उससे प्यार करता, इसलिए प्लीज तुम वांग को गलत मत समझो और ना ही उससे डाइवोर्स लो प्लीज। यानी वांग ने कुछ भी गलत नहीं किया, ये सब मेरी गलती है। पर यानी जिंजा की एक बात भी नहीं सुनती और इसी वजह से वो वांग से डाइवोर्स ले लेती है और वांग को कहती है तुमने मेरे साथ इतना बड़ा धोखा किया जिसके लिए मैं तुम्हें कभी भी माफ नहीं करूंगी। और यानी रोते हुए वहां से चली जाती है। तो वांग को यानी के लिए बहुत बुरा लगता है। दूसरी तरफ वाइसंग अपनी वाइफ को मनाने की बहुत कोशिश करता है पर इंजी उसे चांस देने के लिए तैयार ही नहीं होती। फिर भी वाइसंग हार नहीं मानता और वो हर मुमकिन कोशिश करता है कि वो अपनी वाइफ को मनाकर घर वापस लेकर जाए। इधर इंजी की मॉम को भी वाइसंग इधर इंजी की मॉम को भी वाइसंग के सारे एफर्ट्स दिख रहे होते हैं कि वो इंजी से कितना प्यार करता है और उसे मनाने के लिए वो किस हद तक गुजर रहा है। इसलिए इंजी की मॉम इंजी को समझाने की कोशिश करती है कि उसे अपने पति को एक और चांस देना चाहिए और वाइसंग के साथ अपने रिश्ते की नई शुरुआत करनी चाहिए। पर इंजी वाइसंग को मौका देने के लिए तैयार ही नहीं होती क्योंकि उसके अंदर अब इतनी हिम्मत ही नहीं बची होती है कि वो फिर से प्यार कर सके और उस पर भरोसा कर सके, क्योंकि उसने दो दो बार धोखा खाया होता है और दोनों बार किसी ने भी उस पर भरोसा नहीं किया होता है। और इंजी के ससुराल वाले भी तो इंजी को ही गलत समझ रहे होते हैं। तो इंजी की मॉम कहती मैं जानती हूँ कि तुम्हारे साथ बहुत बुरा हुआ है, लेकिन फिर भी तुम वाइसंग के बारे में सोचना, कोई भी फैसला करने से पहले अपने दिल से पूछना कि तुम क्या चाहती हो। जल्दबाजी में कोई भी ऐसा फैसला मत कर लेना जिसके लिए तुम्हें बाद में पछताना पड़े। और इंजी की मॉम ये कहकर वहाँ से चली जाती है। आगे साउसिन के स्कूल में पेरेंट्स डे होता है तो वाइसिन के पास एक मौका होता है इंजी के करीब जाने का, तो वो साउसिन को लेकर इंजी के पास जाता है और उसे जाकर साउसिन के पेरेंट्स डे के बारे में बताता है। तो इंजी जाने से मना कर देती है, लेकिन साउसिन जब अपनी मॉम को इमोशनली ब्लैकमेल करता है कि वो उससे प्यार नहीं करती इसलिए वो उसके पेरेंट्स डे पर नहीं जा रही, तो इंजी को भी साउसिन के लिए बुरा लगता है और वो साउसिन को कहती है ठीक है मैं तुम्हारे स्कूल जाऊंगी। अगले दिन वो दोनों साथ में मिलकर स्कूल जाते हैं। तो यहाँ पर वाइसेंग।
पूरी कोशिश करता है कि वो इंजी को मनाकर घर वापस लेकर आए, पर इंजी मानने का नाम ही नहीं लेती। इधर यूसिन वाइसेंग और इंजी के रिश्ते पर ऑब्जेक्शन पर ऑब्जेक्शन लगाने लगता है तो दादी को ये सब अच्छा नहीं लगता और वो यूसिन को समझाती है कि उसका बेटा इंजी से बहुत प्यार करता है और इंजी बहुत अच्छी लड़की है, वो इंजी पर इतना घटिया इल्ज़ाम कैसे लगा सकता। अगर उसके बच्चे इस तरह की गलती करते तो क्या वो उस पर इतना घटिया इल्ज़ाम लगाता और उसे घर से बाहर निकाल देता। तो यूसिन को भी अपनी गलती रियलाइज होती है कि उसे इंजी पर इतना घटिया इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहिए था और ना ही उससे इस तरह रूडली बात करनी चाहिए थी। तो यूसिन दादी के समझाने पर उन दोनों के रिश्ते पर ऑब्जेक्शन लगाना बंद कर देता है और उन दोनों के रिश्ते को एक्सेप्ट कर लेता है और अपनी वाइफ को भी यही कहता है कि ये वाइसेंग की लाइफ है, वाइसेंग अपनी लाइफ में किसे लाना चाहता है और किसे नहीं, ये उसका फैसला होगा और हम लोग उसकी लाइफ में इंटरफेयर करने वाले कोई भी नहीं होते। तो यूचुन को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती क्योंकि वो इंजी को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। आगे यूचुन लू यान से मिलने के लिए जाती है तो लू यान यहाँ पर यूचुन को भड़काने की कोशिश करती है कि अब उन दोनों का डाइवोर्स हो गया है तो इसलिए वाइसेंग को अपनी लाइफ में मूव ऑन करना चाहिए। तो यूचुन लू यान को वाइसेंग के साथ सेट करने की कोशिश करती है और उन दोनों को एक दूसरे के करीब रखने की कोशिश करती है। तो लू यान इस मौके का भरपूर फायदा उठाती है और वो वाइसेंग के दिल में अपनी जगह बनाने की कोशिश करती है, लेकिन बातों ही बातों में अपने मुंह से ही सारी सच्चाई भी उगल देती है, जिस वजह से वाइसेंग को पता चल जाता है कि उसकी मॉम को इंजी और यांग के पास्ट के बारे में किसी और ने नहीं बल्कि लू यान ने बताया था, ताकि वो उन दोनों का रिश्ता तुड़वा सके। ये बात वाइसेंग को लू यान पर बहुत ही गुस्सा आता है और वो कहता है, मैंने तुम्हें अपनी दोस्त माना था लेकिन मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम मेरे साथ इतना बुरा करोगी। तुम तो पहले ऐसी नहीं हुआ करती थी, तुम काइंड हार्टेड हुआ करती थी, सबकी हेल्प करती थी, लेकिन तुम्हारी जिद ने तुम्हें किस तरह का इंसान बना दिया है जिसे मैं पहचान भी नहीं पा रहा। तुमने मेरे और इंजी के साथ जो भी किया उसके लिए मैं तुम्हें कभी भी माफ नहीं करूंगा, इसलिए आज से हमारी दोस्ती यहीं पर खत्म। और वाइसेंग लू यान से अपनी दोस्ती हमेशा हमेशा के लिए तोड़कर वहां से चला जाता है। तो लू यान अपने किए पर बहुत ही पछताती है कि वो अपनी जिद में किस हद तक गुजर गई, जो उसे नहीं भी करना चाहिए वो भी वो कर गई। और फाइनली लू यान को अपने किए पर पछतावा होता है और वो अपने घर जाकर खूब फूट फूट कर रोती है कि तभी वहाँ पर मिस्टर लू आ जाते हैं और अपनी बेटी को ऐसी हालत में देखकर उन्हें वाइसेंग पर बहुत ही गुस्सा आता है और वो वाइसेंग से बदला लेने के लिए उसके प्रोजेक्ट से अपनी सारी फंडिंग हटा देते हैं, जिस वजह से वाइसेंग के पास फंडिंग की कमी हो जाती है और वो सारे शेयर होल्डर से फंडिंग की डिमांड करता है पर कोई भी उसकी हेल्प नहीं करता। तो वाइसेंग बैंक से लोन लेने की कोशिश करता है ताकि वो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल सके, पर कोई भी बैंक उसे लोन देने के लिए तैयार ही नहीं होती, जिस वजह से वाइसेंग बहुत ही परेशान रहता है कि आखिरकार वो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन कैसे निकाले। तो उसके पेरेंट्स कहते हैं कि उसे लू यान से हेल्प ले लेनी चाहिए, लू यान ही है जो उसकी हेल्प कर सकती है, पर वाइसेंग लू यान से हेल्प लेने से मना कर देता है और अपने पेरेंट्स को कहता है कि वो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन खुद निकाल ले, पर वो लू यान से कोई भी कांटेक्ट नहीं करेगा और ना ही उससे कोई भी रिश्ता रखेगा। आगे साउसेन की तबीयत अचानक खराब हो जाती है तो वाइचेंग को साउसेन की बहुत ही फिक्र होती है क्योंकि ये सब उसकी लापरवाही की वजह से हुआ होता है। तो वाइचेंग अपने बेटे को गोद में उठाकर हॉस्पिटल लेकर जाता है और वहां जाकर उसके ट्रीटमेंट करवाता है और फाइनली वाइचेंग के दिल में एक पिता का प्यार जाग ही जाता है और वाइचेंग साउसेन को एक बेटे की तरह प्यार करने लगता है। भले ही इन दोनों के बीच नोकझोंक होती रहती है लेकिन ये दोनों एक दूसरे के साथ धीरे धीरे कंफर्टेबल महसूस करने लगते हैं। इधर इंजी वाइसेंग को बहुत ही मिस कर रही होती है क्योंकि वाइसेंग उसके इर्द गिर्द नहीं घूम रहा होता है, क्योंकि वाइसेंग अपने ऑफिस के काम।
काम में बिजी होता है, जिस वजह से वो इंजी के पास नहीं जा पाता। आगे दादी इंजी से मिलने के लिए जाती है और उसे मनाने की कोशिश करती है और उसे ये भी बताती है कि वाइसेंग उससे बहुत प्यार करता है, इसलिए वो वाइसेंग के साथ अपने रिश्ते की फिर से एक नई शुरुआत करे। तो इंजी कहती है कि मुझे पता है कि वाइसेंग मुझसे बहुत प्यार करता है और मैं भी उससे बहुत प्यार करती हूँ, लेकिन एक रिश्ते को चलाने के लिए उसमें भरोसा होना बहुत जरूरी है और जब मुझे वाइसेंग के भरोसे की जरूरत थी तब वाइसेंग मेरे साथ नहीं था, इसलिए मुझे नहीं लगता कि हम दोनों का आगे कोई भी फ्यूचर है। और इंजी ये कहकर वहाँ से चली जाती है। तो दादी को ये बात सुनकर बहुत ही बुरा लगता है, लेकिन दादी को पूरा यकीन होता है कि ये दोनों एक दिन एक जरूर होंगे। आगे दादी वाइसेंग को जाकर बता देती है कि इंजी भी उससे बहुत प्यार करती है और ये बात उसने खुद अपनी मुंह से मुझे कही है। तो वाइसेंग ये बात सुनकर तो खुशी के मारे पगला जाता है। दूसरी तरफ वाइचेंग लिनार को साउसेन के बारे में बताने की कोशिश करता है कि साउसेन उसका बेटा है, पर उसकी हिम्मत ही नहीं होती कि वो लिनार को इस बारे में बता पाए, क्योंकि लिनार इतना बड़ा धोखा बर्दाश्त नहीं कर पाएगी और वो उसे तुरंत छोड़कर चली जाएगी। और वाइचेंग लिनार से बहुत प्यार करता है, इसलिए वो उसे खोने से डरता भी है, इसलिए वो लिनार को साउसेन के बारे में कुछ भी नहीं बता पाता। आगे वाइचेंग को भी अपने भाई और भाभी की ऐसी हालत नहीं देखी जाती और वो उन दोनों को मिलवाने के लिए साउसिन की हेल्प लेता है। तो साउसिन अपनी मम्मी को कॉल करता है और उन्हें बताता है कि वो बहुत ही बीमार है और वो अपनी मम्मी को मिस भी कर रहा है। तो इंजी जैसे ये सुनती है कि साउसिन बीमार है तो वो दौड़े दौड़े घर आ जाती है। तो वाइसेंग जैसे इंजी को घर में देखता है तो वो कहता है इंजी तुम घर वापस आ गई, और वो इंजी को देखकर बहुत ही खुश होता है। लेकिन तभी उसकी खुशी पर पानी फिर जाता है जब उसे पता चलता है कि वाई चैंग ने इंजी के साथ प्रैंक किया था, इसलिए वो घर वापस आई है। तो इंजी साउसिन से मिलकर वहाँ से जाने लगती है, पर साउसिन इंजी को जाने नहीं देता, उसे रोक कर रखता है ताकि वो अपनी मम्मी के साथ टाइम स्पेंड कर सके। आगे वो दोनों साथ में टाइम स्पेंड कर। तो वाइसेंग इंजी को कहता है कि अब वो घर वापस आ ही गई है तो वो वापस ना जाए, पर इंजी उसकी एक बात भी नहीं सुनती और वो अपने घर वापस चली जाती है। आगे यानी को पता चलता है कि वो माँ बनने वाली है। ये बात जानकर उसे उतनी खुशी नहीं होती जितनी खुशी उसे वांग के साथ रहकर इस खुशी को शेयर करने से मिलती। और यानी को समझ भी और यानी को समझ में भी नहीं आ रहा होता है कि वो इस बच्चे की परवरिश अकेले कैसे करेगी, क्योंकि इस बच्चे को माँ और बाप दोनों के प्यार की जरूरत पड़ेगी जो वो उस बच्चे को बिल्कुल भी नहीं दे सकती। इसलिए यानी उस बच्चे को अबॉर्ट कराने का फैसला करती है। जब वाइसिंग को इस बारे में पता चलता है तो वो यानी को इस कारनामे के लिए खूब डांटता है और उसे इतनी बड़ी गलती करने से रोकता है और कहता है अगर तुम्हें इस बच्चे की परवरिश की टेंशन है तो तुम फिक्र मत करो, मैं और इंजी इसे माँ बाप का प्यार देंगे और इसे अपने बच्चे की तरह पालेंगे, लेकिन हम तुम्हें इतना बड़ा गुनाह करने नहीं देंगे। तो यानी कहती है तुम्हें क्या लगता है कि मैं इस बच्चे से प्यार नहीं करती, मैं भी इस बच्चे से बहुत प्यार करती हूँ, लेकिन इसके फ्यूचर के बारे में सोचकर मैं डर जाती हूँ कि कहीं मैं उसे वो परवरिश ना दे पाऊँ जो ये डिजर्व करता है। तो वाइसेंग कहता है तुम फिक्र मत करो, हम सब मिलकर इस बच्चे को एक अच्छी परवरिश देंगे। आगे वाइसेंग यानी को कहता है कि उसे इस बारे में वांग को बता देना चाहिए कि वो माँ बनने वाली है, पर यानी वांग को इस बारे में बताने से इनकार कर देती है। पर वाइसेंग को ये सब ठीक नहीं लगता, इसलिए वो वांग को जाकर बता देता है कि यानी उसके बच्चे की माँ बनने वाली है, इसलिए उसे यानी के साथ अपने रिश्ते की एक नई शुरुआत करनी चाहिए और अपने आने वाले बच्चे को एक अच्छी परवरिश देनी चाहिए। तो वांग ये न्यूज सुनकर बहुत ही खुश होता है और कहता है मैंने यानी के साथ जो किया है यानी उसके लिए मुझे कभी भी माफ नहीं करेगी। तो वैसे कहता है हाँ मैं जानता हूँ कि तुमने बहुत बड़ा गुनाह किया है, लेकिन यानी अभी तुमसे प्यार करती है और तुम भी यानी से प्यार करते हो। अगर तुम कोशिश करोगे यानी को मनाने की और उसे उतना प्यार दोगे जितना वो डिजर्व करती है तो वो तुम्हारी सारी गलतियों को भुलाकर तुम्हें एक मौका ज़रूर देगी, इसलिए प्लीज़ गिव अप मत करो और यानी को मनाने की कोशिश करो, कहीं इससे पहले देर ना हो जाए। तो वांग डिसाइड कर लेता है कि वो किसी भी कीमत पर यानी को मना कर रहेगा और अपने होने वाले बच्चे के साथ एक अच्छी लाइफ जिएगा। और वो इसी सिलसिले में यानी से बात करने के लिए जाता है और उसे मनाने की भी कोशिश करता है, पर यानी उसे माफ करने के लिए तैयार ही नहीं होती, क्योंकि उसने उसके साथ जो किया होता है वो यानी चाहकर भी नहीं भूल पा रही होती है। तो वांग कहता है अगर तुम मुझे माफ नहीं कर सकती तो कोई बात नहीं, लेकिन कम से कम इस बच्चे को एक बाप का प्यार तो मिलने दो। तो यानी कहती है ये बच्चा मेरा है, इससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है। अगर आइंदा से तुमने मेरी लाइफ में या मेरे बच्चे की लाइफ में घुसने की कोशिश की तो मैं तुम्हें कभी भी माफ नहीं करूंगी। और यानी उसे घर से दफा कर देती है, पर वांग हार नहीं मानता और वो हर दिन यानी की खोज खबर करने के लिए घर आता है और उसकी केयर भी करता है। तो यानी ये सब देखकर बहुत ही इमोशनल हो जाती है, क्योंकि वो भी वांग से बहुत प्यार करती है, पर वो उसके धोखे को भूल ही नहीं पा रही होती है। और वांग बार बार उसे मनाने के लिए आ रहा होता है तो यानी को कुछ भी समझ में नहीं आता और वो कुछ दिनों के लिए वेकेशन पर चली जाती है वांग को बिना बताए, ताकि वो ये डिसाइड कर सके कि वो अपनी लाइफ से क्या चाहती है, क्या वो वांग के साथ एक नई शुरुआत करना चाहती है या फिर वो अकेले रहना चाहती है। जब वांग को इस बारे में पता चलता है तो बेचारा पूरी तरह टूट जाता है। तो वाइसेंग उसे समझाता है कि यानी कुछ दिनों के लिए वेकेशन पर गई है, वो जल्द वापस आ जाएगी, पर वांग को पूरा यकीन होता है कि यानी अब कभी भी वापस नहीं आएगी। तो वाइसेंग वांग को समझाता है कि अगर तुम्हारा प्यार सच्चा है तो तुम्हारा प्यार यानी को तुम्हारे पास जरूर लेकर आएगा, बस भरोसा रखो वो तुम्हारे पास वापस जरूर आएगी। इधर इंजी भी यांग को माफ कर देती है क्योंकि उसे पता चलता है कि पास्ट में यांग ने जो भी किया उसने वो सब उसकी भलाई के लिए किया, इसमें यांग की कोई गलती नहीं थी, उसने जानबूझकर कुछ भी नहीं किया, इसलिए वो यांग को माफ कर देती है। तो यांग इंजी की माफी पाकर राहत महसूस करता है। उसके बाद यांग इंजी के ससुराल जाता है और वहां जाकर सबको बताता है कि इंजी और उसके बीच ऐसा वैसा कुछ भी नहीं है। जब हम दोनों की दूसरी बार मुलाकात हुई थी तब इंजी ने साफ साफ मुझे कह दिया था कि वो शादीशुदा है और अपनी लाइफ में बहुत ही खुश है, लेकिन मैं ही था जो पास्ट को लेकर झगड़ा हुआ था और मुझे अब भी लग रहा था कि इंजी मुझे पसंद करती है, पर ऐसा कुछ भी नहीं था। ये सब मेरी गलती है जिस वजह से इंजी की लाइफ ऐसी हो गई है। प्लीज इंजी को माफ कर दीजिए, उसने कुछ भी गलत नहीं किया। और यांग यहाँ पर सबसे माफी मांगकर चला जाता है और उसके बाद वो वाइसेंग के पास भी जाता है और वहाँ जाकर भी माफी मांगता है और वाइसेंग को ये भी बताता है कि वो बहुत जल्द यूएस शिफ्ट हो रहा है, इसलिए उसके जाने के बाद वो इंजी का बहुत ही अच्छे से ख्याल रखे और उसे खुश रखे। आगे वांग अपनी पूरी तैयारी कर लेता है यूएस जाने की। जब इंजी को इस बारे में पता चलता है तो उसे यांग के लिए बहुत बुरा लगता है। तो यांग कहता है तुम्हें बुरा मनाने की कोई जरूरत नहीं है, मैं तुम्हारी वजह से नहीं जा रहा बल्कि मैं काम की वजह से जा रहा हूँ, इसलिए तुम अपने दिल में कोई भी मलाल मत रखना। तो इंजी कहती है तुम भी अपने दिल में कोई भी मलाल मत रखना, मैंने तुम्हें माफ कर दिया, तुम जहाँ भी जाओ भगवान करे तुम खुश रहो। और यांग यहाँ पर इंजी से अलविदा लेकर हमेशा हमेशा के लिए यूएस वापस चला जाता है। आगे यूसिन अपनी बहू से मिलने के लिए आता है और उससे अपने किए की माफी मांगता है कि उसने अपनी बहू पर भरोसा नहीं किया। और यूसिन यहाँ पर इंजी को ये भी कहता है कि वाइसेंग उससे बहुत प्यार करता है, इसलिए वो वाइसेंग के साथ अपनी लाइफ की फिर से एक नई शुरुआत करे और घर वापस आ जाए। तो इंजी अपने ससुर की सारी बातें सुन लेती है पर कोई भी जवाब नहीं देती। दूसरी तरफ लुयान को जब पता चलता है कि उसके पापा ने वाइसेंग के प्रोजेक्ट से फंडिंग हटा दी है तो इस बारे में वो अपने पापा से बात करती है और उन्हें समझाने की कोशिश करती है कि वो उसकी वजह से वाइसेंग के साथ ऐसा ना करे, पर उसके पापा उसकी एक बात भी नहीं सुनते। तो लुयान को भी गुस्सा आ जाता है और वो अपने पापा को कहता।
कहती है, मैंने वाइसेंग के साथ ऑलरेडी बहुत बुरा कर दिया, अब मैं उसके साथ और बुरा होने नहीं दूंगी। अगर आप वाइसेंग की हेल्प नहीं करेंगे तो मैं खुद जाऊंगी उसकी हेल्प करने के लिए। तो उसके पापा उसे खींचकर एक थप्पड़ मारते हैं और कहते हैं, तुमने ऑलरेडी मेरा सर झुका दिया है उस वाइसेंग के पीछे अपनी लाइफ बर्बाद करके, अब मैं तुम्हें और अपने आप को बर्बाद करने नहीं दूंगा। अगर तुमने वाइसेंग की हेल्प की तो मैं तुम्हें माफ नहीं करूंगा। तो लू यान अपने पापा के ऐसे बिहेवियर से पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और रोते रोते अपने रूम में चली जाती है। पर लू यान अपने पापा की एक बात भी नहीं मानती और वो वाइसेंग की हेल्प करने के लिए चली जाती है। पर वाइसेंग उसकी हेल्प लेने से इनकार कर देता है, उल्टा उससे कोई रिश्ता भी नहीं रखना चाहता। तो बेचारी लू यान मायूस होकर वहां से चली जाती है और इधर वाइसेंग अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालने लगता है और उसे एक सोल्यूशन मिल भी जाता है। आगे वाइचेंग और इंजी की नजदीकियां भी धीरे धीरे बढ़ने लगती है और इंजी के दिल में फिर से वाइचेंग के लिए फीलिंग्स पैदा होने लगती है और इन दोनों के रिश्ते की एक नई शुरुआत होने लगती है। वेल इधर इन दोनों के रिश्ते की एक नई शुरुआत हो रही होती है और उधर वाइचेंग और लिनार के रिश्ते की वाट लग रही होती है, क्योंकि लिनार को ये सच्चाई पता चल गई होती है कि साओसिन वाइचेंग का बेटा है, ना कि वाइसेंग का। ये बात जानकर तो लिनार के पैरों तले जमीन ही खिसक जाती है और वो वाइचेंग से गुस्सा होकर और उससे अपने सारे रिश्ते तोड़कर वहां से चली जाती है। तो बेचारा वाइचेंग लिनार को मनाने की बहुत कोशिश करता है और उसे समझाने की भी बहुत कोशिश करता है, पर लिनार उसकी एक बात भी नहीं सुनती और वो वहां से चली जाती है।